This is Shivam Info Media and Open Broadcasting Services, a venture of Shivam Group and you're watching Local TV, the news of your Dose Step. Namaskar दोशको, स्वागत है आप सभी का Local TV पर. आज की तारीख है 2 जुलाई 2022 और मैं आपकी अपने निशा लेकर आए हो आज का छोटा डोस. तो आएए देखते हैं आज की खबरें. और 19 जुलाई तक नमांकन होंगे. 6 अगस्ट को चुनाओ होंगे और इसे दिन मतगनना भी होगी. मौजूदा उपर राष्ट्रपती का कारियकाल 11 अगस्ट को समाप्त हो जाएगा. अथा इससे पहले देश का नया उपर राष्ट्रपती भी चुन लिया जाएगा. में आम सहमती हो चुकी है. तीन क्रिशी कानूनों के विरोध में एक साल से ज्यादा समय तक चले आंदोलन कानून वापसी के बाद और केंद्र सरकार की ओर से किसानों के प्रस्ताव मान लिये जाने के बाद से स्थागित कर दिया गया था. हालांकि अब एक बर फिर किसान संयुक्त मोर्शा यानि SKM अपनी गतिवीद या तेज करने की तयारी कर रहा है. किसानों से जुड़े मुद्दे को लेकर SKM फिर से आंदोलन करने की तयारी में है. इसे लेकर यूजना पर चर्चा के लिए संयुक्त किसान मोर्शा ने कल यानि तीन जुलाई को उतरप्रदेश की गाजियाबाद में बैठक बुलाई है. इस बैठक में मोर्शा से जुड़े सदस से शिरकत करेंगे. राजस्तान के उधैपूर में दरजी कनहियालाल की हत्या के दोनों आरोपियों रियाज अक्तरी और गौस एहमत का उतरप्रदेश कनेक्शन भी सामने आया है. रिपोर्स के मुताबिक NIA की जाज में दोनों आरोपियों के UP के कानपूर से कनेक्शन की बात सामने आई है. इन दोनों ही आरोपियों के दावते इसलामी संगचन से भी जुड़े होने की बात पता चली है दोनों आरोपियों के पास जो दस्तावेज मिले है उनकी जाच से साफ हुआ है कि इनका कानपूर के अलावा दल्ली और मुंबई से भी कनेक्शन है तिलंगाना के हैदराबाद में आज से भारतिय जनता पार्टी की दो दिवसिये राष्ट्रे कारेकारे ने बैठक शुड़ू हो रही है इस बैठक के लिए बीजेपी ने विशेश तैयारिया की है पार्टी ने इस बैठक से पहले ही अपने कई वरिश नेताओ को तिलंगाना की सभी 119 विधान सभाव में तनात कर दिया था जहां उन्होंने स्थानी कारे करताओ और पार्टी पदाधिकारियों के साथ बैठको और समेलों में हिस्सा लिया वही कल शुक्रवार को पार्टी के राज़्टी अध्यक्ष ने हैदराबाद में एक रोड शो भी किया था यूपी के गोंडा में पुलिस ने एक दलित लड़की को अगवा कर मुंबई ले जाने और वहां उसका धर्म परिवर्तन कराने का मामला दर्श किया है आरोप है कि गिर्नाप करने वाले दूसरे समुदाई के लड़के ने धर्म परिवर्तन कराने के बाद लड़की से निखा किया फिर मुंबई में अलग-अलग स्थानों पर ले जाकर अपने साथियों से उसका रेप कराया कुछ दिनों बाद उसे गोंडा स्टेशन पर लाकर छोड़ गया पीडित परिवार ने नियाई की गुहार लगाई तो एसपी ने परसपूर पुलिस को कारवाही का आदेश दिया इसके बाद पुलिस ने सामोहिक दुशकर्म दलित उतपीरन समेत अन्य धाराओ में चार आरोप्यों के खिलाफ के इस दर्श कर छानबीन शुरू कर दी है दलि पुलिस के एक कॉंस्टेबल ने उत्तर पश्चिम जिले में अपनी सर्विस रिवॉल्वर से कथित तौर पर खुद को गोली मार कर आत्मेहत्या कर ली आत्मेहत्या की वज़ा अभी तक पता नहीं चल सकी है पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मातम के लिए भेज कर घटना की जाच शुडू कर दी है अधिकारियों ने शरिवार को कहा कि उन्हें दिल्ली के प्रशांत विहार में एक रहागीर ने सुभा करीब 9 बजे सूशना दी की इलाके में एक पेट्रोल पम की चार दीवारी के पास खड़ी एक कार में एक शव पड़ा हुआ है भारतिय टीम के स्टार ओल राउंडर रवेंदर जडेजा ने चोट के बाद इंगलान के खिलाफ टेस्स सीरीज के पाचवेव मैच में शानदार वापसी की उन्होंने अपने टेस्ट करियर की तीसरी शतक एसबेस्टन क्रिकेट ग्राउंड पर ठोका साथ ही इस साल का ये उनका दूसरा शतक है इस पारी में जडेजा ने 146 रन बनाने वाले रिशव पन्त के साथ छटे विकेट के लिए 222 रनों की पार्टनर्शिप भी की थी भारत के इन दोनों बाए हाथ के बल्ले बाजों ने शानदार बल्ले बाजी की और अन्थानबे रन पर पार्च विकेट गिरने के बाद पारी को समाला तन्नुवित्स मन्नु रहना है तेरी दल में जैसी रोमैंटिक फिल्मों में चौकलेटी बॉई बनकर दिल जीतने वाले आर मादवन आज एकदम नए अंदाज में दर्शकों के सामने आये है वो देश के बड़े वैज्ञानिक के जीवन की कहानी को रुपहले परदे तक लाए है उनकी फिल्म रॉकेट्री दनामबी एफेक्ट सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी है फिल्म ने रिलीज से पहले ही शोशल मीडिया पर बस बनाया हुआ है वहीं अब आज सुभा से ही आर मादवन शोशल मीडिया पर चाय हुए है फिल्म में हिंदी सिनेमा के सुपरस्टार शारुक खान से लेकर साउथ के सुपरस्टार सूर्या भी नजर आ रहे है